नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के इस इंटरेस्टिंग वीडियो में जहां पे हम सीखने वाले हैं Memorandum Voucher। दोस्तों, आपको Memorandum Voucher के बारे में पता है क्या? नहीं? चलिए मैं आपको एग्जांपल के जरिए बताता हूं। दोस्तों, Memorandum Voucher का यूज होता है जब आपकी कंपनी का कोई ऑफिसर किसी काम से बाहर जा रहा होता है और वहां पे आपकी कंपनी जो है उसे कन्वेंस या ट्रैवलिंग दे देती है, लेकिन हमें अभी तक पता नहीं कि उसको खर्चा कितने होने वाला है। तो बस इसी तरीके के ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करने के लिए हम Memorandum Voucher का यूज करते हैं। तो क्या आप इंटरेस्टेड हैं Memorandum Voucher को इन डिटेल सीखने के लिए? तो बस इस वीडियो को पूरा देखिए। तो चलिए दोस्तों, मैं Vijay, tax and account professional, आप सभी का स्वागत करता हूं Tally Tutorial channel पे। Let's begin.
दोस्तों, हमें सबसे पहले Memorandum Voucher के लिए कंपनी क्रिएट करनी होगी। तो हम यहाँ पे पहली जो शुरुआत करेंगे वो कंपनी क्रिएशन से करेंगे। तो मैंने Tally ओपन कर लिया, मैं यहाँ पे क्रिएट कंपनी वाले ऑप्शन पे आ जाता हूँ और एंटर कर देता हूँ। जैसे ही एंटर करूँगा मेरे सामने कंपनी क्रिएशन का मेरा जो फॉर्म है वो खुल जाएगा। तो मैं यहाँ पे फटाफट मेरी इंफॉर्मेशन जो है कंपनी से रिलेटेड वो भर देता हूँ। दोस्तों, हमने हमारी कंपनी का नाम स्किल कोर्स Memorandum Voucher और कंपनी से रिलेटेड एड्रेस जो है डमी एड्रेस फिल कर दिया है। अब हमें यहाँ पे हमारी कंपनी का स्टेट डिफाइन करना है, तो बेसिकली स्टेट रहेगा महाराष्ट्र। Then इसके बाद में हमें एक पिन कोड दे देना है, तो मैं कुछ भी ऐसा एक रैंडम पिन कोड दे रहा हूँ। इसके बाद में हमें एक टेलीफोन नंबर देना है, तो हम कुछ भी ऐसे ही एक रैंडम टेलीफोन नंबर जो है वो दे रहे हैं। मोबाइल नंबर भी हम यहाँ पे रैंडम ही देंगे। और ईमेल आईडी, ईमेल आईडी भी दोस्तों मैं आपको रैंडम ही दे रहा हूँ, कुछ भी ऐसा। तो skills course at the rate Gmail dot com enter कर देते हैं। अब मुझे यहाँ पे अपनी कंपनी की वेबसाइट लिखनी है। ये वेबसाइट एक्चुअल में दे रहा हूँ। अगर आपको कंप्यूटर की कोई भी स्किल सीखनी है तो आप हमारे स्किल कोर्स डॉट इन इस वेबसाइट को ज़रूर विजिट करिए। फिलहाल हमारा कंपनी क्रिएशन में जितनी भी नेसेसरी इंफॉर्मेशन थी वो सारी हमने भर दी है। हम सिर्फ एंटर एंटर करके अभी स्क्रीन को एक्सेप्ट कर देंगे। तो इस प्रकार हमारा जो पहला टास्क है कंपनी क्रिएशन का वो कंप्लीट हो जाता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी क्रिएटेड सक्सेसफुली आ चुका है। अब मुझे सीधा यहाँ पे जीएसटी नंबर अनेबल करना है। वैसे तो Memorandum Voucher में जीएसटी की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, लेकिन अब हमारे बहुत सारे स्टूडेंट हैं और जो हमेशा कुछ ना कुछ प्रैक्टिस करते रहते हैं और फ्रेशर है, तो इस वजह से हम हमेशा जीएसटी अनेबल करना ये सिखाते हैं, जिससे वो कभी ऐसा कंफ्यूज ना हो जाए कि सर जीएसटी कैसे एक्टिवेट करते हैं। तो हम अपने हर एक टॉपिक में जो है वो जीएसटी एक्टिवेशन सिखाते हैं। तो सिंपली आपको यहाँ पे टैक्सेशन में enable goods and service tax इस ऑप्शन पे आना है।
और एंटर कर देना है। जैसे आप एंटर करेंगे, आपने जो भी कंपनी क्रिएशन करते टाइम स्टेट डिफाइन किया था वो यहाँ पे आपको दिखना शुरू हो जाएगा। सिंपली आपको एंटर एंटर करना और यहाँ पे जीएसटीएन नंबर में आपको आपकी कंपनी का जीएसटी नंबर जो है वो अपडेट कर देना है। तो मैंने नोट्स में आपको एक डमी जीएसटी नंबर दे के रखा हुआ है, वही जीएसटी नंबर मैं यहाँ पे फटाक से अपडेट कर देता हूँ। जीएसटी नंबर अपडेट होने के बाद दोस्तों आपको सिंपली एंटर एंटर करना है और एंटर करके स्क्रीन को एक्सेप्ट कर देना है। अब हमारे दोनों टास्क हो गए। पहला टास्क हो गया कि हमें कंपनी क्रिएट करनी थी जो हमने क्रिएट कर ली। दूसरा टास्क हो गया दोस्तों हमारा कि हमें जीएसटी अनेबल करना था, वो भी हमने कर लिया। अब मुझे यहाँ पे Memorandum Voucher को एक्टिवेट करना है। कैसे करेंगे? तो हम चले जाएंगे गेटवे ऑफ टैली में, ट्रांजैक्शन में, Voucher में, और यहाँ पे जाने के बाद एंटर करेंगे। अब आप देख पाएंगे लेफ्ट हैंड साइड में कि आपको यहाँ पे contra, payment, receipt, journal, sales, purchase ये Voucher दिख रहा है, लेकिन Memorandum Voucher नहीं दिख रहा। तो Memorandum Voucher दोस्तों आपको एक्टिवेट करने के लिए आप सीधा F10 बटन का यूज़ करेंगे या तो फिर अदर Voucher इस ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे।
दोस्तों ये वीडियो तो आगे चलती रहेगी, लेकिन अगर आप अपने अकाउंटिंग करियर की शुरुआत करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको हमारे स्किल Course App की लिंक मिल जाएगी, जहां से आप हमारा टैली का basic to advance course enrol कर सकते हैं। तो जल्द से जल्द स्किल Course App को डाउनलोड करें।
जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने अकाउंटिंग और इन्वेंटरी से रिलेटेड सारे Voucher जो है वो दिखने शुरू हो जाएंगे, लेकिन अभी भी हमें हमारा जो Memorandum Voucher है वो यहाँ पे शो नहीं हो रहा है। तो आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है, यहाँ पे आपको शो इनएक्टिव इस वाले ऑप्शन पे एंटर कर देना है। जैसे आप एंटर करेंगे आपको चले जाना है यहाँ पे Memorandum Voucher पे। तो सिंपली आप एंटर करेंगे, जैसे आप एंटर करेंगे ये आपसे क्वेश्चन करेगा, do you need to activate a memorandum voucher type, activate now, yes. तो जैसे मैंने यस कर दिया, अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरे सामने जो है मेरा Memorandum Voucher टाइप जो है वो एक्टिवेट हो चुका है। अब मुझे एंट्री जो है वो डेबिट एंड क्रेडिट में दिखनी चाहिए थी, लेकिन ये टू एंड बाय में दिख रही है। तो हम यहीं पे F12 बटन को यूज़ करेंगे और जो फर्स्ट आपको ऑप्शन दिख रहा है use debit and credit instant to to and by during the voucher entry, इस ऑप्शन को येस कर देंगे, कंट्रोल ए करेंगे, एक बार एस्केप करेंगे, वापस एंटर करेंगे, देखेंगे आपके सामने आपका जो है डेबिट एंड क्रेडिट मोड आ चुका है। तो हमने जो मेजर काम था Memorandum Voucher को एक्टिवेट करना वो कर लिया। अब मुझे यहाँ पे एंट्री पास करनी है, तो मैंने आपके लिए क्वेश्चन सेट करके रखा हुआ है, मैं क्वेश्चन आपको दिखा देता हूँ।
आप क्वेश्चन देख सकते हैं, company pay its employee fifteen thousand as a petty cash advance toward the conveyance expenses. Company ने क्या किया है, अपने एम्प्लॉय को पंद्रह हज़ार रुपये पेटी कैश के तौर पे दिए हुए हैं, जो कन्वेंस एक्सपेंस है। कन्वेंस मतलब कहीं पे ट्रैवलिंग करने के लिए दिए गए एक्सपेंस है। अब मुझे करना क्या है दोस्तों, तो पहले मुझे कन्वेंस एक्सपेंस का लेजर क्रिएट करना है और कैश का लेजर जो है मेरे पास डिफ़ॉल्ट में रहता है, तो वहाँ पे मुझे पैसे को ऐड करना है। तो चलिए इस एग्जाम्पल को टैली में प्रैक्टिकली सॉल्व करते हैं। दोस्तों टैली में आ जाने के बाद अब मुझे यहाँ पे सबसे पहले जो है वो कन्वेंस एक्सपेंस का लेजर क्रिएट करना होगा। तो जिसके लिए मैं बैक करता हूँ, गेटवे ऑफ टैली पे आ जाता हूँ और यहाँ पे आने के बाद मैं आ जाऊँगा gateway of Tally masters and create वाले ऑप्शन पे। यहाँ पे आने के बाद मुझे अकाउंटिंग मास्टर्स में लेजर वाले ऑप्शन पे आना है और यहाँ पे आने के बाद मुझे लिख देना है कन्वेंस एक्सपेंसेस। तो मैं फटाफट लिख देता हूँ कन्वेंस एक्सपेंसेस। कन्वेंस एक्सपेंसेस लिखने के बाद अब मुझे इसका जो है वो अंडर ग्रुप डिफाइन करना है, तो ये रहेगा मेरा इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस। जैसे मैं इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के लेजर को सिलेक्ट करूँ, आपके सामने जीएसटी से रिलेटेड बहुत सारे ऑप्शंस खुल जाएंगे, लेकिन हमें यहाँ पे जीएसटी का कोई लेना देना नहीं है। तो हम यहाँ पे सिंपली एंटर करेंगे और जीएसटी एप्लीकेबिलिटी जो आपको एप्लीकेबल दिख रही है इसको हम नॉट एप्लीकेबल कर देंगे और एंटर करके स्क्रीन को एक्सेप्ट कर देंगे। अब मेरा पहला लेजर बन गया। अब मुझे दूसरा एक काम करना है। क्या काम करना है दोस्तों, तो कैश का जो लेजर है, क्योंकि मैंने कंपनी अभी शुरू की है, मेरे पास कैश में कुछ भी पैसा नहीं है, तो मुझे कैश के लेजर में जो है वो ओपनिंग पैसा डालना है, ओपनिंग बैलेंस डालना है। तो कैसे डालेंगे, गेट ऑफ टैली में मास्टर्स में अल्टर वाले ऑप्शन पे आ जाएंगे। यहाँ पे आने के बाद आपको लेजर वाले ऑप्शन पे आना है। यहाँ पे आपको कैश का लेजर दिखेगा, सिंपली एंटर एंटर करिए और ओपनिंग में लगभग मैं पचास हज़ार रुपया यहाँ पे ऐड कर रहा हूँ। सो एंटर करेंगे और स्क्रीन को कर देंगे एक्सेप्ट। अब मेरे दोनों काम हो चुके हैं। पहला जो मुझे कन्वेंस का लेजर चाहिए था वो भी मैंने कर लिया, दूसरा मुझे ओपनिंग में कैश के ओपनिंग में पैसा चाहिए था वो भी मैंने ऐड कर दिया। अब मैं सिंपली मेरा Memorandum Voucher जो है वो पास कर सकता हूँ। तो Voucher पास करने के लिए मुझे आ जाना है गेट ऑफ टैली में, ट्रांजैक्शंस में, Voucher में। यहाँ पे आने के बाद आपको Memorandum Voucher दिख रहा है। अगर ये नहीं दिख रहा है तो आप चले जाएंगे ऑर्डर में और यहाँ पे आपको शो इन एक्टिव, अगर आपने एक्टिव करके रखा है तो ये आपको डायरेक्टली दिखेगा, अगर नहीं दिख रहा है तो शो इन एक्टिव वाले ऑप्शन में जाके आपको सीधा Memorandum Voucher को सिलेक्ट कर लेना है। अब सिलेक्ट कर लिया, अब हमें अपनी एक एंट्री पास करनी है। तो एंट्री क्या थी दोस्तों, हमें कन्वेंस एक्सपेंसेस को पे करना था एम्प्लॉय के लिए। तो जिसे पे कर रहे हैं मतलब कन्वेंस कर रहे हैं, तो ये जाएगा हमारा डेबिट में। कितने पैसे पे कर रहे थे हम इनको, पंद्रह हज़ार रुपये, तो पंद्रह हज़ार मैंने डाल दिया, एंटर करेंगे। कहाँ से पे कर रहे हैं दोस्तों हम इनको, कैश से। तो यहाँ पे देखिए दो लेजर का इम्पैक्ट आ रहा है। पहला तो कन्वेंस एक्सपेंस का इम्पैक्ट आ रहा है, दूसरा कैश में से पैसा कम हो रहा है। अब एंटर करते हैं, यहाँ पे हम बीइंग लिखेंगे और बीइंग रहेगा हमारा conveyance expenses paid to employee, और एंटर करके स्क्रीन को एक्सेप्ट कर देंगे। अब जैसे कि मैंने कहा दो लेजर जो है वहाँ पे इम्पैक्ट कर रहे हैं, तो हम आ जाते हैं गेटवे ऑफ टैली पे, हम आ जाते हैं डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स में। यहाँ पे आने के बाद हम आ जाते हैं अकाउंट्स बुक में, यहाँ पे लेजर में आ जाते हैं। कन्वेंस का लेजर मैं एंटर करता हूँ, देखिए यहाँ पे कोई इम्पैक्ट नहीं आया दोस्तों, नथिंग, मतलब कुछ भी नहीं हुआ। कैश में देखते हैं, कैश में भी कोई इम्पैक्ट नहीं आया। देखिए 50 का पचास हज़ार ओपनिंग दिख रहा है, तो ये एंट्री गई कहाँ? यही तो मैजिक है। मैंने आपको वीडियो के शुरुआत में ही बताया था कि Memorandum Voucher एक तरीके का स्टिकी नोट है कि आपने कुछ इस तरीके का ट्रांजैक्शन पास करके रखा है। अब ये ट्रांजैक्शन मुझे दिखेगा कहाँ पे, तो इसके लिए आपको चले जाना है गेटवे ऑफ टैली में, डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स में, देन आपको चले जाना है एक्सेप्शन रिपोर्ट में, देन आपको मेमोरेंडम रजिस्टर्ड में एंट्री जो आपने पास की थी वो दिख जाएगी, राइट है। और जब ये आपका ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल हो जाएगा, जैसे कि आपने अपने एम्प्लॉय को पंद्रह हज़ार रुपये दिए थे खर्च के लिए, तो उसने पूरे पंद्रह हज़ार यूज़ कर लिए, तो आप यहाँ पे लिख देंगे कि उसने पंद्रह हज़ार यूज़ किए, या तो फिर उसने बारह हज़ार पाँच सौ रुपया यूज़ कर लिए, तो हमने बारह हज़ार पाँच सौ रुपये यहाँ पे अपडेट कर दिए और सिंपली पेमेंट वाउचर में Memorandum Voucher को कन्वर्ट कर दिया। अब सिंपली एंटर एंटर करेंगे और स्क्रीन को एक्सेप्ट कर देंगे। मेमोरेंडम रजिस्टर से तो आपकी एंट्री चली गई, लेकिन वो एंट्री अब आपको दिखनी स्टार्ट हो गई है दोस्तों आपके पेमेंट में, है ना, पेमेंट में दिखनी स्टार्ट हो गई। और अब अगर आप जाके अपने लेजर्स को चेक करेंगे, जैसे मैं यहाँ पे आता हूँ अकाउंट्स बुक में लेजर में, अब हम कन्वेंस में देखेंगे तो देखिए 12,500 का आपका कन्वेंस दिख रहा है, और कैश में आ जाऊँगा तो यहाँ से भी आपके 12,500 रुपया कम हो चुका है। तो ये बहुत ही यूज़फुल तरीका है ऐसे कुछ ट्रांजैक्शंस को पास करने का, जो आप पैसा तो दे देते लेकिन आपको पता नहीं चलता कि ये खर्चा फाइनली हुआ कंप्लीट या नहीं हुआ, या कितना देना चाहिए था। तो बहुत ही बढ़िया तरीका है Memorandum Voucher का, आप अपने अकाउंटिंग स्किल में इसको ज़रूर यूज़ करिए। तो
दोस्तों ये वीडियो आपको कैसे लगी ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइए, और अगर चैनल पर नए मेहमान हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो मिलते हैं ऐसे एक इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।